सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाईए हलो एवरीवन वेलकम बैक टो मैं चैनल आज फिर से आपके लिए एक नया ट्रिक बनाना जा रहा हूं एज रिलेटेड प्रॉलम सॉल्व करने के लिए बहतरीन ट्रिक बनाना जा रहा हूं ये ट्रिक आपको बहुत काम आएगा और आपको जो प्रॉलम होती थी कन्फ्यूजन होता था कि एज रिलेटेड सम को कैसे एजली सॉल्व करें ये सारा कुछ आप एजली सॉल्व कर पाओगे तो इस वीडियो को end तक देखिए तो चलिए सुरू करते हैं आज का ये वीडियो तो चलिए दोस्तों सुरू करते देखिए सबसे पहले आपका मैं concept क्लियर करूँगा उसके बाद आपको दूँगा sort trick देखिए concept में क्या सिखेंगे हम लोग कि ऐसे समको आप traditional method में कैसे करते थे उसके बाद आपको सिखाऊँगा मैं कि sort tricks से आप कैसे solve करोगे तो चलिए सुरू करते देखिए यहाँ पर दिया क्या है the ratio of the ages of Ajay and Vijay is 3 is to 4 मतलब Ajay और Vijay की जो age दिया है वो क्या 3 is to 4 में दिया है मतलब ratio में दिया है 4 years ago this ratio was 5 is to 7 मतलब चार साल पहले यह ratio जो था 5 is to 7 था ठीक है आगे बात करेंगे what is the present age of Ajay and Vijay तो यह बताईए कि उनका present age वरतमान age वरतमान आयू क्या है Ajay और Vijay का देखिए इसमें क्या करेंगे हम लोग tradition method में क्या करते थे हम क्या करते थे यहाप पर suppose करते थे let the present age of Ajay be क्या दिया है यहाप पर देखिए 3 दिया है तो लिखेंगे 3x लिखेंगे कि क्यों यहापर ratio दिया है इसके लिए उसके वाग क्या करते थे हम लोग present age of विजय be 4x इस तरह सपोस करते थे उसके बाद देखिए लिखा है आप पर 4 years ago लिखते थे हम लोग 4 years ago ध्यान दीजिए यह जो word दिया है अगो दिया हुआ है मतलब यह कहीं न कहीं बात करें past tense की बात करें जब भी past tense की बात करेंगे आपको ध्यान देना है माइनस ध्यान देना है अगर future की बात करेंगे तो आपको क्या करना है प्लस करना है अगर पता कहीं चलेगा यह past की बात करें future की बात करें देखिए समझाने कोसिस कर रहा हूँ आप ध्यान दो का line देखो गया 4 years ago this ratio was यह क्या है देखिए past tense की निसानी यह was अगर यहाँ पर will होता तो क्या होता future tense होता तो क्या करोगे लिख देता हूँ यहाँ पर मैं past होगा तो आप minus करोगे future होगा future होगा तो आप plus करोगे लेकिन किसको plus करेंगे और किसको minus करे वो तो बताना रहे गया किसको plus करोगे देखिए जो दिया हूँ यहाँ पर 4 years ago मतलब यहाँ लिखेंगे 4 years ago अजय का 8 जो है वो 3x 4 years ago बोला है अगो मतलब देखिए past हो गया है और past हो गया मतलब minus करेंगे तो इससे minus करेंगे और फिर विजय जो दिया हुआ है विजय के age से भी हम क्या करेंगे minus करेंगे कि past tense की बाद किया है उसके बाद क्या करेंगे देखिए उसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ लिखेंगे 3x-4 upon 4x-4 equal to क्या ratio दिया है यहाँ पर 5 is to 7 तो यहाँ पर लिखेंगे 5 upon 7 लिखेंगे अब क्या करेंगे cross multiply करेंगे इसको इससे multiply करेंगे इसको इससे multiply करेंगे तो 7 multiply करेंगे 3x-4 से और 5 multiply करेंगे 4x-4 से उसके बाद क्या करेंगे देखिए इसको इससे multiply करेंगे तो 7 3s are 21x 7 4s are 28 x ये plus form में है इधर आएगा क्या होगा minus हो जाएगा तो minus 20 x और ये minus 20 यहीं पे रहा और ये minus 28 उधर जाएगा क्या बन जाएगा plus 28 बन जाएगा अब देखिए 21 में से 20 गया कितना बचेगा x बचेगा और minus plus क्या होगा minus होगा बड़े की sign plus किया तो होगा 8 होगा तो x equal to 8 आ गया हमें 8 हमें क्या निकाला है यहापँ present age निकालना तक present suppose क्या किया था हम लोग ने 3x suppose किया था तो 3x मतलग क्या हूगा 3 multiply by 8 होगा और 24 होगा और यहापर 4x लिखा था हम लोग ने तो 4 multiply by 8 लिखेंगे और 8 fours are 32 years लिखेंगे देखिए इस तरह से ही answer निकलता था traditional method में अब मैं आपको सिखाया जा रहा हूँ कैसे आप short trick से solve करोगे तो चलिए सुरू करते हैं तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं देखिए short trick से कैसे solve कर पाऊगे वह मैं आपको सिखाया रहा हूँ ध्यान से देखना आप सब को समझ में आ जाएगा आपको देखें यहाँ पर लिखा हुआ अजय और विजय लिखा है तो A4 अजय लिख दिया मैंने यहाँ पर और V4 विजय लिख दिया मैंने और future test में क्या करते थे हम लोग प्लस करते थे लेकिन अभी यह stress नहीं लेना है short trick के अंदर ठीके वो traditional method में याद रखना है अब क्या करोगे सिर्फ लिखने के लिख यहाँ पर लिख दीजिए कि भई 4 years ago बोला है तुम यहाँ पर मैं-4 लिख लेता हूँ ठीके लगी minus को ध्यान नहीं रखोगे आगे लिखता हूँ मैं-4 अब क्या करेंगे देखिए लिखा है 5 is to 7 तो यहाँ पर लिखता हूँ 5 is to 7 ध्यान देजिए क्या बताने जारह हूँ यह लिख लिए आपने अब देखे क्या कर रहा हूँ देखिए ध्यान देजिए जो इंसान right hand से खाता है ओ याद रखे बाकि left hand होले की बात मैं नहीं करता हूँ ठीके तो right hand से खाते हम लोग तो right hand से शुरू करेंगे हम लोग देखें यहाँ पर क्या करने जा रहा हूँ मैं multiply करने जा रहा हूँ 7 3s आ 7 3s आ क्या कर रहा हूँ 21 फिर यहाँ left से स्टार्ट करेंगे 5 4s आ 20 करेंगे और दोनों को माइनस कर लेंगे ठीके अब देखें क्या होगा 21 माइनस 20 कितना होगा 1 जो हम right hand से स्टार्ट करते हैं वो हम यहाँ पर लिखेंगे ठीके यहाँ पर लिख लिए हमेंने 1 लिख लिया क्योंकि 21-20 कितना होगा 1 हो गया ये clear हो गया अब देखिए अब क्या करेंगे ये काम पूरा हो गया ठीक है इसको आप cross कर लिजिए अब क्या करेंगे 7-4 कितना होगा 28 अब दिमाग में ये मत रखेगा किसा आपने minus किया तो आप minus 28 क्यों नहीं रखा आपने मैंने पहले से ब अंब क्या करोंगे यहां पर लिख दोगे 8 लिख दो गे मतलब देखिए 1-8 आगे मतलब यह औन का यह है कि यहां पर आपक या बिया मैं घ्यां कि रिख घ्या हुआ है तो 3 x 8 कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा और दिखें बल हम लिखा है तो 4 x 8 communal कितना हो जाएगा इस्टि आपके लिए second sum लेकिया है जिससे आपका concept एकडम clear हो जाए देखें यहाँ पर दिया क्या है यहाँ पर दिया इदा ratio of age of Rohan and Mohan is 1 is to 5 दिया है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर R for Rohan और M for Mohan लिख लेंगे उसके बाद दिखें 1 is to 5 दिया है तो यहाँ पर 1 और यहाँ पर 5 लिख लेंगे उसके बाद ही क्या बोला है उन्होंने कि after 7 years बाद 7 साल बाद the ratio will become 3 is to 8 देखें will बोला है मतलब future बोला है future मतलब plus है तो यहाँ पर लिख लेता हूं मैं plus 7 और plus 7 दोनों में लिख लेता हूं लेकि sign का यहाँ पर मतलब नहीं है मतलब कहां पर होगा जो हमारा traditional method है उसमें मा करेंगे तो 8 1 जा कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा और देखिए 3 multiply 5 करेंगे 3 फाइजा 15 हो जाएगा दिमाग में यह मत रखिए कैसे आप 8-15 करोगे तो कोई बात नहीं आप 15-8 करेंगे कोई tension की बात नहीं answer आ जाएगा ठीक है तो 15 में से 8 निकाला कितना बचेगा मेरा 7 ब करेंगे यहां देखेंगे हम लोग अब देखिए 8-7 जा 8-7 जा क्या करेंगे हम लोग 56 लिखेंगे यहां 56 लिख दिया मैने उसके क्या करेंगे हम लोग left hand से इसको इससे multiply करेंगे तो 3 7 जा कितना होगा 21 होगा 21 minus कर लिजिए 6 में से 1 गया तो 5 बचा और 5 में से 2 गया तो 3 बचा ये clear हो गया 35 आ गया तो यहाँ पर मैंने 35 लिग लिया तो ये क्या सही हो गया ये सही अभी नहीं हुआ है आपको क्या करना है 1 is 2 में लाना है तो क्या करना पड़ेगा रेडियूस करना पड़ेगा आप ध्यान रखे हमेशा 1 is 2 में आंसर आएगा तो क्या करोगे इसको रेडियूस कर लोगे देखे 7 1 जा 7 हो गया और 7 5 जा 35 हो गया देखे 1 इस्टू में answer आ गया, जब 1 इस्टू में answer आ जाएगा, तो clear हो जाएगा, कि 1 का 5 है, देखे यहाँ पर, जो देखे रोहन का age जो यहाँ पर 1 है, तो 1 को क्या करोगे, multiply by 5 करोगे, तो 1 5 है क्या होगा, रोहन का age 5 years हो जाएगा, ठीके, अब मोहन देखे यहाँ पर 5 दिया है, तो 5 को multiply करोगे, 5 के साथ, तो कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा, जिससे क्या पता चलेगा, कि मोहन का age जो है, वो है 25 years है, एकदम clear हो गया, यह था short trick, चलिए और एक्स हम लेते हैं हम लो, जिससे यह concept एकदम clear हो जाए, तो चलिए दोस्तों, और एक्स हम लेते है आपके लिए, जिससे आपको अच्छे समझ में आ जाए, और एक concept clear हो जाए, देखिए आप ध्यान दीजे क्या दिया है, at present, the ratio of the age of current and arjun is 6 to 5, मलो जो age दिया है present में, वो क्या है, 6 is to 5 दिया है, तो एक काम करता हूँ, k for current लिख लेता हूँ, और a for arjun लिख लेता हूँ, अ 15 years now, the ratio of will, मतलब plus बोला है, मतलब future tense बोला है, तो यहाँ पर लिख लेता हूँ, plus 15 लिख लेता हूँ, और यहाँ पर भी लिख लेता हूँ, प्लस 15 लिख लेता हूँ, ठीके, आगे बढ़ते हैं हम लो, अब देखे क्या लिया है, 2 9 is to 8, मतलब यहाँ लिख लेंगे, 9 is to 8 लिख लेंगे, ठीके, अब पूछा क्या है, कि what is the Arjun's present age, Arjun's का present age निकालना है, ठीके, चालू start करते हैं, क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ से multiply करना, start करेंगे, तो 8 को 6 से multiply कर लेते हैं, तो 8 6 है कितना होगा, 8 6 होगा, 48 होगा, उसके क्या करेंगे, 9 को इस से multiply कर करेंगे, 9 5 है क्या करेंगे, 45 लिखेंगे, ठीके, माइनस कर लेजीए, तो कितना होगा, आपका 3 आएगा, जैसे जो answer यहाँ पर आप लिख लोगे, यहाँ पर 3 लिख लोगे, ठीके, 3 is 2, अब देखिए, अब क्या करोगे, अब इस 8 को इस 15 से multiply करोगे, ठीके, क्या करोग तो 15 9 जा कितना होता है, 135 होता है, तो 135 को 120 से माइनस कर लोगे, ठीके, तो 120 से माइनस कर लेता हूँ, तो 5 और 3 में से 2 गया, तो 1 बचाई, 0 हो गया, मतलब क्या होगा, 15 आ गया है, जैसे मैंने आपको इससे पहले वाले sum में बताया है, मैंने, कि 1 is 2 में answer ना चीए, तो क्य करोगे, उसको reduce करोगे, देखिए, 3 1 जा 3 हो जाएगा, 3 5 जा 15 हो जाएगा, अब easy हो गया, कि 1 is 2 मतलब 5 हो गया, मतलब 1 का जो जो 5 इनिट है, तो क्या करेंगे, हम दो देखिए, करन की age क्या हो जाएगा, 6 दिया यहाँ पर, 6 multiply 5 करेंगे, 6 5 हो जाएगा, 30 हो जाएगा, ल 5 years हो जाएगा, ठीक है, तो यह answer हो गया, चलिए और एक sum लेते हैं हम लोग, अच्छे समझने के लिए, तो चलिए दोस्तों शुरू करते देखिए, आपके लिए मैं और एक sum लेके आ रहा हूँ, जिससे आपका concern एकदम clear हो जाए, देखिए मैं चाहता हूँ कि इसमें अच्छे लिए answer निकाल सकते हो, तो चलिए शुरू करते हो देखिए, और एक sum लेके आ हो देखिए, इसको solve करते हैं, the ratio of the age of mahas and suraj is 7 is to 9 दिया है, क्या दिया है, mahas and suraj का age का ratio जो दिया हुआ है, 7 is to 9 दिया है, तो यह काम करता हूँ, यहा लिख लिखता हूँ, M4 mahas और S for suraj लिख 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 लिखता हूँ, ठीक है, और दिया है है, यहाँ पर 7 is to 9 दिया है, यह लिख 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 लिखा है, उसके बाद देखिए, क्या बोला है हिन्होंने, कि 10 years ago, this ratio was, was मतलग क्या होगा, past tense बोला है, तो minus करेंगे, क्या minus करेंगे, 10 minus करेंगे, तो दोनों त minus 10 और minus 10 करेंगे, sign का tensor बिल्कुल ना लेजिए, यह sign हमारे traditional method में use होगा, आगे बढ़ते हैं लोग, the ratio was 5 is to 7, तो क्या करेंगे, 5 is to 7, मैंने यहाँ पर लिख लिख लिया, clear होगे, आगे बढ़ते हैं लोग, देखिए, क्या बोला है इन्होंने आगे, कि what is the present age of suraj, मना suraj इसकी present age निकालना है, clear है, start करते हैं, यह मैं line draw कर लिया, अगर sign में अगर problem हो रहा है आपको, तो इसको मिटा लीजिए, आगे बढ़ते हैं, देखिए, इस 7 को, इस 7 से multiply करेंगे, तो 7, 7 जा कितना होगा, मैं लिखता हूँ, यहाँ पर 49 होगा, उसके बाद देखिए, 5 को इस से multiply कीजिए, तो 5, 9 जा कितना होगा, 45 होगा, तो 45 लिख लिया मैंने, minus कर लिजिए, तो answer कितना होगा, आपका, 9 में से 5 गया, तो 4 बचेगा, ठीके, और यह 0 होगया, मतलब क्या होगा, answer 4 होगा, तो आप यहाँ पर 4 लिख लिजिए, ठीके, each 2 में रख दिया, अब क् 5 को इस 10 से multiply करेंगे, ठीके, cross multiply करेंगे, तो 5 10 जा कितना होगा, 50 होगा, चलिए minus कर लिजिए, तो 20 हो जाएगा, आप यहाँ पर 20 लिख लोगे, जैसे कि हर एक सम्में कहते आ रहा हो, मैं हमेंसा याद रखिए, 1 is 2 के answer में आना चाहिए answer, तो क्या करोगे, इसको reduce करोगे, 4 1 जा 4 और 4 5 जा 20 करोगे, ठीके, 1 is 2 5 में आ गया, मतलब यह हमारा perfect होगे, अब क्या करेंगे, 1 का ratio का value जो 5 है, तो क्या करेंगे, सुरेज का हमें age निकालना है, तो 9 को 5 से multiply कर लेंगे, 9 5 है कितना होगा, 45 होगा, मतलब यहाँ पर जो पूछा था, present age of सुरेज is 45 years, तो य यह था इसका answer, उमीद करता हूँ कि हर एक concept आपका clear हो गया, देखिए आपके screen पर यह sum आ चुका है, इसे आप खुद solve कीजिए, और comment करके answer दीजिए, तो यह video कैसा लगा, please comment करके बताएए, वीडियो पसंद आया हो, तो like करना भूले, और अभी तक channel को subscribe नहीं किया है, त प्लीज सबस्क्राइब कर लेजिए, साथ में बेल आइकन दबना ना भूले, क्योंकि आप बेल आइकन दबाओके, तो जो भी आमें नया वीडियो बनाओंगा, वो आप तक पहुच पाएगा, तो बेल आइकन साथ में दबा देना, तो मिलते हैं अगले वीडियो में,